हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः इस नई वीडियो में। आज जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस पीडीएफ को, जो कि Rehabilitation Council of India द्वारा ये वैकेंसीज़ निकाली गई हैं अलग-अलग पोस्ट की, जो अलग-अलग कंसल्टेंट, सीनियर कंसल्टेंट या कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन, अलग-अलग बहुत सारी वैकेंसीज हैं। चलिए देखते हैं हम कौन-कौन सी वैकेंसीज हैं, पूरी जानकारी इनके बारे में लेते हैं, कैसे अप्लाई होगा, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। बहुत सारे लोग होंगे, हो सकता है इसमें अप्लाई कर दें तो, तो खाली बैठे आपके लिए बेहतर हो जाए। चलिए देखते हैं। आप देख सकते हैं सबसे पहला है कि applications are invited from the eligible candidate for the following vacancies to be filled purely on contract basis under various project of the Rehabilitation Council of India. विभिन्न प्रकार के प्रोजेक्ट चलाते हैं, उसमें कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस रख रहे हैं, परमानेंट नहीं है। ऐसा कोई क्लेम नहीं कर सकते कि हमारा परमानेंट है ये, ठीक है। चलिए, जैसे कि सीरियल नंबर है, नेम, नेम ऑफ पोस्ट है। पोस्ट पहली है सीनियर कंसल्टेंट की, एक वैकेंसी है जिसकी सैलरी होगी कंसोलिडेटेड रेमुनरेशन पर मंथ, एक महीने की सैलरी होगी साठ हज़ार रुपये, यानी कि सिक्सटी थाउजेंड, जो कि सी बी I D project के तहत ये दिया जाएगा। सी बी I D क्या है? कम्युनिटी बेस्ड इंक्लूसिव जो डेवलपमेंट प्रोग्राम था, जो इन्होंने क्या किया था कि एक पार्टनरशिप में University of Melbourne and Australia launch किया गया था। फर्स्ट कंपिटेंसी बेस्ड एक प्रकार का सर्टिफिकेट कोर्स था जो community based inclusive development programme था, स्टार्ट किया गया था। तो उसी के तहत ये सीनियर कंसल्टेंट रखना चाहते हैं उसके लिए। एंड दूसरे नंबर पर है कंसल्टेंट, एक पोस्ट है बट उसकी सैलरी चालीस हज़ार होगी। देखिए सीनियर मतलब उसका कंसल्टेंट मतलब उसका असिस्टेंट कह सकते हैं कंसल्टेंट, या फिर वो भी अपना वही काम करेगा। तीसरा है कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन, जो इस चीज़ का एन बी आर, जो National Board of Examination in Rehabilitation, इसका फुल फॉर्म होता है एन बी ई आर। जो जितने भी डिप्लोमा लेवल के कोर्स चलते हैं, जो उनका बोर्ड होता है वो एन बी ई आर ही होता है, ठीक है। तो कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन एक पोस्ट है, उसकी सैलरी होगी साठ हज़ार रुपये, सिक्सटी थाउजेंड, जो एन बी आर के अंतर्गत वर्क करेंगे। और चौथे नंबर पे है डिप्टी कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन, मतलब जस्ट उसके नीचे वाला, एक पोस्ट इसमें भी है, उसकी पचास हज़ार सैलरी है। देखिए एक पोस्ट थोड़ा सा नीचे हुई, सैलरी भी घट गई। इसके बाद अकाउंटेंट की पोस्ट है, इसमें एक अकाउंटेंट है, एक पोस्ट है, तीस हज़ार रुपये हैं, एंड वो भी एन बी आर में प्रोजेक्ट के तहत वर्किंग करेंगे उसी के अंतर्गत। एंड कंसल्टेंट लीगल एक पोस्ट है, तीस हज़ार सैलरी होगी इसमें। एंड प्रोग्रामर कंप्यूटर जो है, कंप्यूटर के लिए एक पोस्ट है, उसके लिए तीस हज़ार सैलरी होगी। एंड अब आएंगे डी ई सेल के लिए, जो कि एट नंबर है प्रोग्राम ऑफिसर, तीन पोस्ट हैं इसकी, तीस हज़ार सैलरी होगी पर मंथ। एंड नौ नंबर में है असिस्टेंट प्रोग्रामर प्रोग्राम ऑफिसर, तो ये तीन पोस्ट हैं इसकी भी, एंड बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये मंथली सैलरी होगी इसकी, ये भी डी ई सेल के अंतर्गत आता है। चलिए मैं थोड़ा बता देता हूँ अलग-अलग ये।
कौन कौन सी वैकेंसीज़ के लिए कौन कौन सा क्या चाहिए। देखिए सीनियर कंसल्टेंट के लिए जो साठ हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी है, एक वैकेंसी जो उसकी जानते हैं आप। मास्टर डिग्री चाहिए rehabilitation science, psychology, public administration, social work, English literature, M B A from a recognise university, किसी भी तरीके से मिनिमम सेवन ईयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए आपके पास। आ, या फिर किसी फील्ड ऑफ डिसेबिलिटी एक्सपीरियंस होना चाहिए, implementation of government project of scheme and policy matter में आप काम किए हों, आपका एक्सेलेंट कमांड होना चाहिए written and spoken skill language में, and knowledge and skill drafting concept होना चाहिए एकदम, and proficiency of use of computer Word, Excel, PowerPoint, इन सब में होना ही चाहिए। डिजायरेबल है कि आपके पास रजिस्टर्ड विद आरसीआई और be eligible for registration in RCI, and P H D, U G C NET, J R F in a relevant field होना चाहिए उससे रिलेटेड, और एज जो मैक्सिमम एज होना चाहिए वो पचास साल, इससे नीचे नहीं, ठीक है। अभी देखिए दूसरी पोस्ट देखिए, कंसल्टेंट उसी के नीचे जस्ट रिलेटेड है, बट इसमें पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए, बाकी सेम प्रोसेस है उसी तरीके का आप देख सकते हैं। पैंतालीस, बस इसमें एक और अंतर है कि पैंतालीस साल से अधिक एज नहीं होनी चाहिए, मैक्सिमम ये है। तीसरे नंबर पर है कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन, जो साठ हज़ार पर मंथ सैलरी है, एक वैकेंसी है इसकी, master degree with at least fifty percent marks in any discipline from a recognise university institute. तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन, पाँच साल का एक्सपीरियंस हो assistant controller of examination administration, conducting examination universities institute work, knowledge and rule procedure of conducting examination, बहुत सारे ऐसे चाहिए। पचपन साल से ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए। चौथे नंबर पे है कि deputy controller of examination N B R. देखिए ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपीरियंस रखते हैं इन चीज़ों का। पचास हज़ार पर मंथ सैलरी होगी डिप्टी कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन की, मास्टर डिग्री चाहिए सेम सेम, एंड पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए असिस्टेंट कंट्रोलर एग्जामिनेशन या कहीं पर भी वर्क कर चुके हों। डिजायरेबल है कि वो computer skill include M S office, आप जानते हैं एम एस ऑफिस में उसका एक्सेल आ जाएगा, पावर पॉइंट आ जाएगा, एम एस वर्ड आ जाएगा, सारी चीज़ें आ जाएंगी। पचास साल से ऊपर एज नहीं होनी चाहिए। इसके बाद है फिफ्थ नंबर में अकाउंटेंट का जो तीस हज़ार पर मंथ सैलरी है, एक वैकेंसी है इसमें। मास्टर डिग्री चाहिए in commerce with specialisation in accountancy and finance, तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए, कहीं पर जूनियर अकाउंटेंट ऑफिस सेक्शन में काम किया हूँ। डिजायरेबल है कि preference will be given to those having experience in accounting package, Tally in externally aided project. पैंतीस साल uh, से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा बूढ़े हो जाएंगे तो फिर बहुत बेहतर वर्क नहीं हो पाएगा। सिक्स नंबर में है कंसल्टेंट या लीगल जो एन बी आर के लिए है, जो national board of examination rehabilitation, number of vacancy इसमें भी वन है, तीस हज़ार पर मंथ सैलरी है इसकी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में L L B from a recognise university, legal में थोड़ा सा कोर्ट वगैरह का कोई मैटर हो जाए तो आप उसे आसानी से देख सकें, या R C I, R C I की तरफ से आप कोर्ट में जा सकें, इस तरीके का मैटर आप देख सकते हैं। एंड पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए एंड लीगल प्रैक्टिशनर और, और as a legal work in any court forum और With any other establishment registered with the Bar Council of India. Desirable है कि एक्सपीरियंस इन रिलेवेंट फील्ड होना चाहिए, पैंतीस साल से ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए। चलिए सेवन नंबर में देखते हैं कि programmer computer N B R के लिए चाहिए, एक पोस्ट है, तीस हज़ार पर मंथ सैलरी है। एंड फर्स्ट है master degree in computer science information technology M C A from a recognise university. तीन साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए, पैंतीस साल से ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए। ये पूरा डिस्क्रिप्शन है, आप देख लीजिए। आठवें नंबर पे है प्रोग्राम ऑफिसर डी सेल के लिए चाहिए, तीस हज़ार पर मंथ सैलरी है, वैकेंसीज तीन हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस पे मास्टर डिग्री आपकी चाहिए, एम बी ए चाहिए, master degree science, social science, psychologist, applied psychology, M B A from recognise university institute, ये सारी चीज़ों में चाहिए। दो साल का कम से कम एक्सपीरियंस चाहिए मिनिमम क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस के according. And special education disability rehabilitation field के लिए थोड़ा सा एक्सपीरियंस चाहिए। एंड मस्ट बी कंप्यूटर से भी बहुत ज़रूरी है कि कंप्यूटर से रिलेटेड नॉलेज आपको होना चाहिए। डिजायरेबल है कि रजिस्टर्ड विद आरसीआई और be eligible for registration registration in RCI. चालीस साल से ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए। नाइन्थ नंबर पर है assistant programmer programme officer D cell के लिए है, जो नंबर ऑफ वैकेंसी तीन है, बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ सैलरी होगी इसकी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में कि master degree in rehabilitation sciences, social sciences, psychology, applied psychology, M B A from a recognise university institute with a good academic record and minimum एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए पोस्ट के according. And special education rehabilitation field में भी थोड़ा एंड मस्ट बी कंप्यूटर ज़रूरी है। और ये डिजायरेबल में रजिस्टर्ड विद आरसीआई और be eligible for registration in RCI. पैंतीस साल से ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए। इन सब के लिए फॉर्म है, आप देख सकते हैं। जनरल कंडीशन है, कंट्रेक्चुअल बेसिस है, बाद में आप ऐसा नहीं कह सकते कि बढ़ा देंगे। अब डिपेंड करता है, सिक्स मंथ के लिए है, एक्सटेंडेड भी कर सकते हैं, टाइम के लिए आगे बढ़ा देंगे। एंड द पर्सन इंगेज होगा, नंबर ऑफ पोस्ट में इंक्रीज और डिक्रीज दोनों हो सकता है, डिपेंड करता है। आ, कई सारी चीज़ें इसमें। आ, ये देखिए एप्लीकेशन फॉर्म है, आप यहाँ पर अपना नाम भरिए, फ़ोटो चिपकाइए, अप्लाइड फॉर कौन से पोस्ट के लिए है, name of applicant, date of birth, husband और फादर का नेम, एड्रेस ऑफ करस्पॉन्डेंस जहाँ पर है, कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी दीजिए। एंड इसके बाद सारा क्वालिफिकेशन दे दीजिए, क्या क्या आप करके रखे हैं, आपका एक्सपीरियंस क्या है, कहाँ पहले काम कर चुके हैं, ये सारी चीज़ें डिक्लेरेशन दीजिए नीचे और signature of the applicant sign करके प्लेस लिख करके भेज दीजिए, डेट लिख करके। ओके, ये पूरी वैकेंसीज हैं। आई होप आप पूरी तरीके से इसको समझ पाए होंगे। एंड आप अगर एलिजिबल हैं, रिलेट करते हैं इससे रिलेट, तो आप अप्लाई कर दीजिए, बेहतर है, खाली बैठने से बेहतर है। हो सकता है आप इसके लायक हों। Rehabilitation Council of India ने वैकेंसी निकाली है। Okay, thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।